नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next9news. महाराष्ट्र में सियासी संकट थमने का नाम नहीं ले रहा है। आ, महाराष्ट्र में जिस तरीके से शिवसेना के प्रमुख उद्धव ठाकरे संग बगावत कर बैठे उन्हीं की पार्टी के 40 विधायक, और आज वह 40 विधायक डंके की चोट पर कई बड़े ऐलान भी कर रहे हैं, कई बड़ी चुनौतियां देते हुए नजर आ रहे हैं महाविकास अघाड़ी गठबंधन को। उद्धव गुट और शिंदे गुट में जंग छिड़ी हुई है। इंतजार है सुप्रीम कोर्ट आखिरकार 13 जनवरी के दिन 16 विधायकों की अयोग्यता पर क्या कुछ फैसला सुनाएगा। तो वहीं चुनाव आयोग अब अपना अगला फैसला 5 जनवरी के दिन सुना सकता है। दरअसल आपको बता दें कि शिवसेना के चुनाव चिन्ह को लेकर भी इस वक्त सियासत तेज है। हालांकि फिलहाल के लिए उद्धव गुट और शिंदे गुट को फ्री सिंबल्स आवंटित कर दिए गए हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ पता चलेगा कि आखिरकार यहां पर असली मालिक कौन होगा शिवसेना का। इन मुद्दों से हटकर बात की जाए तो यहाँ पर शिंदे गुट और उद्धव गुट की आ, मुश्किलें तमाम राजनीतिक मुद्दों को लेकर बढ़ती हुई चली आ रही हैं। आपको बताना चाहेंगे कि eknath shinde पहले से ही तमाम बड़ी चुनौतियों का सामना कर रहे हैं, लेकिन अब जिस तरीके से उनके गुट में रार पड़ती हुई नजर आ रही है, इसको लेकर देखा जाए तो यहाँ पर सियासी घमासान छिड़ सकता है। आपको बता दें कि जल्द ही चुनाव आयोग शिंदे गुट के खिलाफ एक अहम फैसला ले सकता है। यहां पर देखा जाए तो अब जांच पड़ताल शुरू हो चुकी है शिंदे गुट की एक महिला विधायक को लेकर। आपको बताना चाहेंगे कि हाल ही में जो अपडेट सामने आया है उसके बारे में जो खबर सामने आई है, दरअसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि आने वाले दिनों में शिंदे गुट की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। नेशनल ट्रिब्यूनल पैनल ने शिंदे गुट की एक एमएलए के जाति प्रमाण पत्र को लेकर जांच शुरू कर दी है। हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने एमएलए के जाति प्रमाण पत्र को फर्जी बताया है और इस मामले में संबंधित अथॉरिटी जल्द ही अहम फैसला ले सकती है। आ, जानकारी के लिए आपको बता दें ये महिला विधायक हैं लताबाई सोनवड़े आ, और इनको लेकर सदन से यहां पर जो खबर सामने आई है वो ये है कि अब उन्हें सदन से डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। लताबाई सोनावड़े महाराष्ट्र के जलगांव जिले के चोपड़ा चुनाव क्षेत्र में चुनाव जीती और दूसरी ही तरफ चुनाव आयोग ने नेशनल कमीशन फॉर एसटी को यह कहा कि महाराष्ट्र के राज्यपाल की तरफ से पूछा गया है कि क्या लताबाई सोनावड़े को फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है या फिर नहीं। इस मामले में एनसीएसटी ने चुनाव आयोग को बताया कि उन्होंने संबंधित मामले की जांच शुरू कर दी है।
देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार फैसले क्या कुछ लिए जा सकते हैं। और इस मामले में छानबीन तब शुरू हुई थी जब चंद्रकांत बरेला की तरफ से नेशनल कमीशन फॉर एसटी में एक याचिका दायर की गई थी। नवंबर के महीने में बरेला ने यह शिकायत दर्ज की थी और कोर्ट के द्वारा सोनावणे के कास्ट सर्टिफिकेट को फर्जी ठहराए जाने के बावजूद मौजूदा विधायक को सदन से डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया। ऐसे में उन्होंने एनसीएसटी को बताया कि सत्ताधारी दल की महिला विधायक लताबाई सोनावणे काफी प्रभावशाली हैं। अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व सीट पर फर्जी प्रमाण पत्र के जरिए चुनाव लड़ने के बाद उनकी सदस्यता अब विवादों में आ चुकी है। शिवसेना के टिकट पर उन्होंने चुनाव लड़ा था। शिंदे गुट में वह शामिल हुई बगावत के बाद 9 फरवरी साल 2022 को सोनावणे के द्वारा पेश किया गया अनुसूचित जाति प्रमाण पत्र एसटी सर्टिफिकेट स्क्रूटनी कमेटी द्वारा अपात्र ठहरा दिया गया था। अब देखा जाए तो जून और सितंबर महीने में फर्जी करार दे दिया गया, लेकिन अब लताबाई सोनावणे पर यहाँ पर देखा जाए तो कार्रवाई नहीं हुई, उन्हें सदन से डिस्क्वालीफाई तक नहीं किया गया। लेकिन अब नवंबर के महीने में एक याचिका दायर की गई जिसमें मांग की गई है कि इस मामले में जल्द से जल्द संज्ञान लिया जाए। ऐसे में देखा जाए तो एसडी में आ, उन्होंने कहा कि अदालत के द्वारा प्रमाण पत्र जारी बताए जाने के बाद चुनाव आयोग को खुद मामले में सुमोटो लेते हुए लताबाई सोनावणे को डिस्क्वालीफाई कर देना चाहिए था, लेकिन अभी तक उन्होंने ऐसा नहीं किया है। मैं जलगांव में फर्जी जाति प्रमाण पत्र को लेकर हो रहे भ्रष्टाचार के बारे में आवाज उठा चुका हूं। कई सारे ऐसे लोग हैं जो अनुसूचित जाति के नहीं, बावजूद इसके आ, इनके मिलने वाले तमाम सुविधाओं का लाभ ले रहे हैं। इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पर अब उनकी मुश्किलें बढ़ती चली आ रही हैं। देखना ये होगा कि आखिरकार यहाँ पर सदन से उन्हें डिस्क्वालीफाई किया जाएगा या फिर नहीं, क्योंकि देखा जाए तो चुनाव आयोग जल्द से जल्द इस पर फैसला ले सकता है, जिससे कि यहाँ पर उनका पद मुश्किल में पड़ सकता है। और शिंदे गुट का आखिरकार क्या कुछ फैसला होगा, कैसे यहाँ पर मुख्यमंत्री eknath shinde इन जो विधायक हैं उनको मुश्किलों में फंसते हुए बचाते हुए नजर आएंगे। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next9news।